हुआ हमारी करेंट अपे लेक्चर स्रीज में आप सबका स्वागत है और आज हम देखेंगे 22 परवरी 2018 की इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट न्यूज कौन-कौन सी है ठीक है आज हम रिवीजन एक्सप्रेस नहीं लाप आ रहे हैं क्योंकि तब यह थोड़ी आज डाउन है ठ प्लास्टिक से संबन देता अगर इस चार्ट को फ्लोचार्ट को आप इस इमेज को कोड़ से देखे तो आप क्यांके खुली की खुली रह सकती है क्योंकि एक साल के अंदर 500 बिलियन कितना 500 बिलियन टन प्लास्टिक जारी किया जाता है प्लैनेट पन के अंदर हुड़ दिया जाता है ठीक है आच सो मिलियन टन अससी लाक प्लास्टिक असी लाक टन प्लास्टिक काहाँ पर मासाय ग्रोग के अंदर चोड़ दिया जाता है ह। हर मिनट में एक मिलियन दस लाग प्लास्टिक की बोटले खरीदी जा रहे हैं ठीक है और पूरे वर्ल्ड के अंदर जितना भी वेश्ट प्रोडक्ट उसमें प्लास्टिक का हिसा रहे है तो कितनी बुरी कंदिशन है इससे समन्दिती पंदेखें कि शीख अपन अनक्रा इसे रिलेटेड है तो कंदिशन है राधर दैन प्लास्टिक में हैं तो कंद n रेलेते हैं कुछ करूछा तो घृपर प्र अबमने जा रहे हैं तो थोड़ा ने हैं तो फोरीप यूठ पडूशन पहले जो नुज है वो ग्लोबल क्रेप्शन इंडेक्स क्या ग्लोबल क्रेप्शन इंडेक्स जारी किया तो पहले बात तो यह ग्लोबल क्रेप्शन इंडेक्स जारी कौन करता है तो यह ग्लोबल क्रेप्शन इंडेक्स जारी करता है ट्रांस्पेरेंसी इंटरनेशनल कौन में भार्त हमारे भार्देश का नाम नम्मर कितना एक टीवन कि 2016 कितना नम्मर था इसका मतलब है कि मोदी जी के राज में भी करप्शन तो बढ़ रहा है लेकिन इसमें इतनी निरा सुने की बात नहीं है इस लिस्ट के अंदर आगर आप डेटेल एनलाइसिस ले वह इतना काम कहा है नहीं फिर भी आप सुन लो ब्राजिल के अंदर भी करप्शन बढ़ा है 96 रैंग पर पहुंच गया 180 देशों में यह अपना USSR रस्या के अंदर करप्शन पहले 130 रैंग पर था अब 135 पर पहुंच गया कितनी पूर तो साथ अफ्रिका के अंदर भी करप्शन बढ़ा यह अपना पाकिस्तान वहां पर भी करप्शन 116 से 170 रैंग पर पहुंच लिया ब्रश्टाचार के नहीं एक देश ऐसा है जिसके अंदर इंप्रूमेंट वर वह देश कौन सा है चाइना चाइना के अंदर करप्शन में ब्र आपके सब्सक्राइब वर पसंदीए नंबर पर आख इसके अलावा कौंण कौंण सी चीजों पर इसने धान दिया करप्शन के तो करप्शन को रोखने के लिए यह बताया गया कि सारे के सारे देश्य हैं बहुत स्लोली चल रही को रोकने तो अपने लिए से इंपोर्टें यह CGS वज्जर, क्या है? CGS वज्जर, यह Indian Coast Guard का सिप है, किसका? Indian Coast Guard का सिप है, इसको decommission कर दिया, इसको विदाई दे दिये इसको अटा दिये तो पूचा जा सकते है वह वज्जर क्या तो इंडियन कोस्ट गाड में कभ यह सामिल वा था तो पूचा जा सकता है कि इसी जी आस वज्जर क्या है तो वज्जर को डीकमिशन कर दियेगा आपने सुठां इंदर मेख्स तरग्यधार प्रिस्का दिया गया था अगवर को रहत रेग 토ल यह मेकर डिसकस करते आ रहें जैसे जाता नाकरंजुन आज कोँना डिसकस करें रवी कुलम कुण सा एर्वी कुलम नेशनव पार्क एर्वी कुलम नेशनल कंनं देव की पाढ़ी ओपर कुछा जा सकता है कननन देव की पाढ़ि की फार्व मेरी संबmem स्ब्स.ð पड़ेगी अगर सेलेक्ट होना है तो ऐत्पते नाम यायत करने पड़े लिए तो बाढ़ने लिए सुप्यान को का राशनल पार्क जाचया आइन्दर इरिविकुलम नसनाल पार्क के तांदर जो वहां के लोकल लेंग्वेजिस में इर्वी कुलम का मतलब क्या होता है इस्ट्रेम सेंट पूल तालाब से संबन देद तीक है इस लिस्ट का नाम इर्वी कुलम नेशनल पार्क अंदरी प्रायदीप भार्ट की सबसे उंची चोटी अन्ना मुदी कितनी उचाई है 265 में इर्वी कुलम नेशनल पार्क के अंदर है इर्वी कुलम नेशनल पार्क के अंदर है इर्वी कुलम नेशनल पार्क के अंदर है कितने प्लांट किस टाइब की प्लांट्स मिलते तो यह तीन त्रेक प्लांट मिलते ग्रास सर्प्स और शोला फोरेस्ट ग्रास सर्प्स और नेशनल पार्क लेक है even Masid एर्विक ऊलम चीश हिसी जगह पर होती है तो यह नील कुरंजी का पादप वेश्टन इसाल करता है को नील कुरंजी का पादब रखना कहां पर मिलता है किएर कुलंब न Staatsumo ऑए इसके लावाँ नीलगरी थार विए ऑन गनीलगरी थार औरीसन गरीथा दाटर नीलगरीथार गें चाहिए पैरेयार चाल कुड़ी और पंबार पैरियार पंबार चालकुड़ी चाहिए पैर्यार पंबार टीन नदिया इसके लाओ है है यहां पर जो लोग रहते हैं उनको क्या कहते है मुत्थुवण्स मुत्थुम्स तो, यह कितना इंपोर्टेंट नेशनल पार्क है इर्वी कुलम नेशनल पार्क पहली बात तो क्या इडवी कुझ जिले में है का किसके केरला कि ठीक है कौन सी चोटी प्राय दिपी बात की सबसी जो उंची चोटी अना दुमकी 265 मिट्रोस की उंचाए वो कहा पर ए इर्वी कुलम न इर्वी कुलम नेशनल पार्क है तो इसके अलाव जो हमने रखा था उससे संब्धितनी प्लास्टिक पॉल्यूशन और प्लास्टिक पॉल्यूशन की बात अपने क्यों कर रहे हैं क्योंकि पांच जून को मना जाता है एन्वार्मेंट डेविश्यू प्रयावन दिवस और इस बार का प्रयावन दिवस इंडिया के अंदर सेलिब्रेट किया जाएगा जो ओफिस्यल ग्लोबल वर्ड कि अन्वार्मेंट कोंफ्रेन्स होगी वह कांपर होगी है अंडिया केंदर होगी और इसकी थीम क्या है वह है यस बार इस ना कि थीम में REP TP 552 प्लास्टिक में मुल oy को अ थीम होगी तो अपने बताये था कि वर्ल्ड correspondent और अपने वता है कि प्लास्टिक हर से के उसमें से 10% इसक प्लास्टिक का है 4005 टन प्लास्टिक परती दिन जारी हो रहा है कितनी खराब 10 लाग बहुत ले प्लास्टिक ये बहुत ले हर एक मिनट में खड़ीती जारी है 50% प्लास्टिक ऐसा है जो एक बार यूज करने के बाद फैंक रहे हैं तो इसलिए इस बार की थीम क्या है बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन तो ये कुछ फैक्ट है अपने को अपने आंसर में कोट करने में काम आ सकते हैं प्लास्टिक का प्रोडक्शन क्या है बढ़ गया है कितना 707 मिलियन मैट्रिक टन हो गया है एमम्टी और सेंटर पॉल्यूशन कंट्रोल बोड की जो रिपोर्ट है 2015 की वो क्या कह रहे है कि 4069 प्लास्टिक का जनरेशन हो रहा है इंडिया के अंदर तो कितनी खराब बात है ठीक है 2015 के अंदर इंडियान क्या स्कीम अप्रूव की setting of a need-based plastic part for requesting state of the art infrastructure to assist the sector move of the value chain need-based plastic parts की स्थापना गोशना की 2015 में ठीक है इसके अलावा जो अभी ओखी चक्रवात आया था उसका भी रीजन यह बताए गया है कि यह प्लास्टिक की डिवेरी खट्टी हो गई थी कहां पर महराष्ट्रा केला कर्राट का गोवा के जो तटवटी इलाके यहां पर यहां पर तो की चक्रवात को तो अपने दे उसके थीम प्लास्टिक पोलिोशन डे ओसिइसंद न्यसम भी खुआ ठीक है दो यह सारी वात लिए अपने इसके अलभाít जो थो लास्ट्रेजांच समदाब्यस यह बात तो रांसिको है थे खोन और थे कौन तो डारह शिको को थे डारा शीको थे सहांजा का बड़ा बेटा अठीक और इो इसक कि चर्शा क्यों कर रहे हैं आध सम्छिक साजा का बड़ा था घब इसके लावब है कि रीलीज धार्मिक संप्रूवत है धार्मिक संभाव कि बाहना असके कि आपने से उन्य तेसे लिए उसको क्या अगल सारे मुगल सासकों से अलग रखा जाते कि इसको दारजिकों सब्सक्रण समभाव जैसे बाते करता था अंदर से कुं। हुआ के और उसका इदर दॐता चिस्ती संम्न दा कि 2 जम की चस्ति यह दारा की तरब दुखाु तक बढ़ उसने सारे शारे उपनीशित दे उनका ट्रांसलेशन कराया कि इसमेफ पर्सियन में संस्कर्ट से पर्सियन में वह उपनेशित का अनुवाद किसने करा दाराशिकोन उसने एक बुक भी लिखी क्या लिखा मजमा उल्ले बहरीन मजमा उल्ले बहरीन मजमा उल्ले बहरीन मजमा उल्ले बहरीन किसने लिखी दाराशिकोन ने लिखी ठीक है किसके बीच में सिंक्राइजेशन के लिए सुफिजम और वैदिक फि कौन सी बेटल में आ गया तो वह में बोटर सामू गड़ की बेटल में तो यह दारा शिखो तो देट इधा टूडेज लेक्चर एडिशन अपने को क्या अपने को क्या ध्यान लखनी है इसके लावा जो हमारी रेगुलर लेक्चर रिवीजन एक्सप्रेस चलती है उसको भी पर देख लेते हैं कि कल के लेक्चर में अपने क्या क्या देखा था घ्यां एक तो एन-डी ऐचेफ नेशनल अरबन हाउसंग फंड उसमें खास बात यह थी यह कौन किसके अंडर हमाता तो बी-म-टी-पी-सी अपने बताया था बिलिडिंग मैट्रियल एंड टेकनोलोजी इसके लाव आपने सोलर साइकल की बात किती है कि सूर्य की सतय पर जब चुम्बक की फ्लक्स की मातरम वर्दी होती है और कम ही होती है तो एक पूरा साइकल बनता है उसको गोलते है सोलर साइकल यह सन इस्पोर्ट वेजीवल लाइट में दिखाई नहीं देता क्योंकि इसका इसके लाव आपने बताया था यूकाटन जो प्राइदी पहें मैक्सको के अंदर यूकाटन वहाँ पर सबसे बड़ी अंडर वाटर के उखोजी गई यह बात पर अपने की थी इसके लाव आपने ने यूनिशेप की नियो नेटल रिपोर्ट डैथ रिपोर्ट डिसकस कित इसमें बताया थे कि इंडिया के अंदर 6 लाग बच्चे एक महने की उमर से पहले मर जाते और इंडिया के अंदर जो नियो नेटल डेथ रेट है वो कितनी पाच्छीज पोइंट चार है ठीक है हाला कि यह बताया था कि अपना के लुए लगव अगरम आपन नियो नेटल प्रवाद नियोनेट्स के लावब पिर अपने बताया था कि मैक्शिको की जिस सिटी महां पर एक पिरामेड़ सिटी खोजी गई है वह एक अजार से तेरा सुपचास एडि पुराणी है और उसका नाम क्या है उस इटी का नाम है अन्नागा मोको सिटी कहां पर मैक्शिको में और वहाँ पहर जो लोग रहते थे उनको क्या कहते है प्योरे पेचा प्योरो पेचा कहते है यह बात अपने बता है एक से ज डिसकस किया था WCIT वर्ड कॉंग्रेस ओन इंफॉर्मेशन टेक्नोलोजी कहा पर आयो जी तो रही है एद्राबाद के अंदर आयो जी तो रही है इंडिया के अंदर पहली बाद कब से शुरुआती उन्हें कि फ्योचर एंटरप्राइज इस बार की थीम है कि यह बताया था क्य? बटाया था है कौण है डरु इनफॉर्मेशन टेक्नोलोजी एंदॉन सर्विस ऐलाइन WITC को सब्सक्राइब कर जापान इसको सब्सक्राइब कर तैक्नुलोजी कौन इस च रहा जे अर्याना या अपनी दिल्ली उत्र प्रोदेश है ठीक अ महाराश्चर गुजरात व्राजस्तान अपना च्रटर श्तापित करनी दुकान खुलनी तो नहीं दिलेने की ज़रुआत नहीं है तो यह अपना रिवीजन था कि कल आपने क्या क्या दिसकर्श किए था आज की लेक्चर का फास्ट रिकर ले ले तो अपने दारा सिकों को देगा जाग सागा सबसे बड़ा बेटा था ठीक है इसके लाव अपने प्लास्टिक के बारें बात की और इस बात का जो प्रयावन 25 जून को इसकी थीम क्या है बीट प्लास्टिक पोल्यूशन इसके लाव उपने बात की नील इर्वी कुलम नेशनल पार्क कहां पर है के लाव में इसकी खास-खास बात है अपने को जान रख नहीं है प्रयादी भी बात की सबस्योंची जो ट्य इसके लाव अपने वज्जर देखा कि इंडिन कोश्ट गार ने वज्जर को क्या करते है डी कमिशनर और इसके लाव गलोबल कर अफसन इंडेक्स तो यह हमारा आज का लेक्ट्र हो आप सब को पसंद आएगा आपके एडवाइस आपके सजेशन्स जरूर अमारी कॉमेंट बॉक्स में कमेंट करें ठेक है थैंक यू थैंक यू सो मत